हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी गाय भैंस ज़्यादा दूध देगी, ज़्यादा मुनाफा भी होगा और बीमार भी कम होगी। यदि आप अपनी गाय भैंस में इस तरह से यदि आप ध्यान रखेंगे तो आपकी गाय भैंस ज़्यादा दूध भी देंगी। यदि ज़्यादा दूध देगी मुनाफा भी और बीमार नहीं होगी। जब तक आपका पशु बीमार कम पड़ेगा तो पशुपालकों को ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। किस तरह की नस्ल है जो यदि आप गाय या भैंस हैं उनमें यदि रखेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होगा, या यदि जो भी यदि गाय भैंस यदि आप रख रहे हैं उससे भी यदि आप ज़्यादा दूध लेना चाहते हैं, बीमार भी ना हो, तो आपको क्या करना चाहिए। यदि आप चेंज नहीं करना चाहते, क्योंकि कई इस तरह के जो एनवायरनमेंट होते हैं वहाँ पर दो दूसरी नस्ल है वहाँ पर इस एनवायरनमेंट में रह नहीं पाती, उसकी वजह से उन्हें पशुपालकों को कई बार आर्थिक नुकसान भी उठाना पड़ता है। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, उसके बारे में आज की वीडियो में डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो लंबी होगी, वीडियो को स्किप करके मत देखना, पूरा देखना। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको गाय के बारे में बताना चाहता हूँ। यदि आप यदि गाय को यदि दूध के पर्पज़ पर रख रहे हैं, अच्छा यदि दूध के व्यवसाय के तौर पर देखना चाहते हैं जो बीमार भी कम हो, तो आप अपनी जो देसी नस्ल की गाय हैं वह रख सकते हैं। देसी नस्ल में भी यदि आप दूध के पर्पज़ में जो गीर गाय है, गीर नस्ल की जो गायें होती हैं वह रख सकते हैं, क्योंकि गीर गाय है वह दूध की मात्रा वह प्रतिदिन दे सकती भी है, क्योंकि उनका दूध 30 लीटर से लेकर के 60 लीटर पर डे के हिसाब से आप दूध प्राप्त कर सकते हैं। एक देखो गीर गाय क्या होता है जो देसी नस्ल की है। रही बात जो गीर गाय का जो व्यवसाय है वो हमारे इंडिया में नहीं विदेशों में भी इसका बहुत ही ज़्यादा चलन है, क्योंकि ये गाय क्या होती हैं कि एक तो बीमार कम पड़ती हैं, इसकी इम्यूनिटी ज़्यादा होती है, और रही बात इनका डाइजेशन है वह भी मजबूत होता है, और कई तरह की जो बीमारियां हैं उनसे भी ये ग्रसित कम होती हैं। तो आप जिस प्रकार से गीर और सेकंड कैटेगरी पर आप साहिवाल भी रख सकते हैं, वह भी गाय जो 20 लीटर से लेकर के 30 लीटर आप यदि आप अच्छी साहिवाल की बढ़िया नस्ल है तो पर डे के हिसाब से उनका दूध प्राप्त कर सकते हैं। ये दो अच्छी गायें हैं, नस्ल की गायें जो दूध देने में, और रही बात पशुओं में जो ये बीमार भी कम पड़ती हैं यदि आप अच्छा दूध लेना चाहते हैं तो। रही बात यदि आपको विदेशी नस्ल की तरफ यदि आपको आकर्षित होना है, जो विदेशी नस्ल की गायें हैं उनमें दूध की मात्रा आप कितनी भी ले सकते हैं, तो यदि दूध के पर्पज़ पर तो आप होलिस्टन एच एफ नस्ल की जो गायें होती हैं वह रख सकते हैं। लेकिन इन गायों में दिक्कत क्या होती है कि ये गायें बार बार बीमार भी होती हैं, इन गायों को बार वायरल है, बैक्टीरियल है, इन्फेक्शन सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। लेकिन ये जहाँ पर ये गायें यदि जहाँ पर ठंड ज़्यादा है वहाँ पर इन गायों को रख सकते हैं। यानी ये बहुत ही यदि आप गर्मी वाली जगह पर या बहुत ज़्यादा बारिश वाले क्षेत्र में या बहुत ज़्यादा पहाड़ी वाले एरिया में यदि आप इसको रखेंगे तो कई बार ये दिक्कतें करती हैं। यदि जहाँ क्षेत्र बहुत ही ठंडा है वहाँ पर आप होलिस्टन गायों को भी आप रख सकते हैं। यदि आप जो होलिस्टन है, जर्सी है, ये गायें भी जो विदेशी नस्ल में है ये अच्छा मुनाफा दे देती हैं। लेकिन यदि आप जो गाय बीमार ना हो, किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो, तो अपनी जो देसी नस्ल की गिर और साहिवाल, हालांकि ये समय ज़्यादा लेती हैं, जब इनकी बछड़ी तैयार होती है तो समय ज़्यादा लेती हैं, समय ज़्यादा लेती हैं तो उसके पर्पज़ में कई बार किसान है इनकी तरफ आकर्षित नहीं हो पाते हैं। लेकिन जब ये समय लेकर के जब ये हीट में आती हैं, गर्भ ठहर जाती हैं, इनका ब्यावंत कंप्लीट होता है, फिर ये दूध की मात्रा देती हैं, तो पूरे ब्यावंत में ये गायें जो पशुपालक रखते हैं बहुत ही अच्छा ये मुनाफा दे करके जाती हैं। यदि आप जिस तरह से भैंस की नस्ल में यदि आप देखना चाहें तो भैंस की कैटेगरी में आप मुर्रा जो नस्ल आती है वह बहुत ही अच्छी है, लेकिन मुर्रा जो अच्छी नस्ल है वो हरियाणा पंजाब में पाई जाती है। रही बात मुर्रा नस्ल की, यदि आप जो भैंस रखते हैं वह पर डे के हिसाब से 20 लीटर से लेकर के 30 लीटर तक दूध दे देती हैं। यदि आप मुर्रा नस्ल की यदि आप अच्छी डाइट रखेंगे, अच्छा सावधानी रखेंगे तो ये भैंस सबसे अच्छा ज़्यादा दूध देने वाली है। रही बात ये हर तरह के एनवायरनमेंट में रह भी सकती है, लेकिन आपको कुछ जो बातें हैं उनका ध्यान में रखना होगा। अब यदि आप जो यदि जो नस्ल की जो गाय या भैंस हैं यदि आप जिस एरिया में यदि रख नहीं पाते हैं तो अपनी जो गाय भैंस भैंस हैं उनको यदि आप अच्छा दूध लेना चाहते हैं या बीमार ना हो तो आपको क्या करना चाहिए। देखो, एक तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि जब भी यदि आप किसी भी एरिया में रहते हैं, किसी भी नस्ल की जो गाय भैंस यदि आप रखते हैं, यदि आप उनसे अच्छा दूध प्राप्त करना चाहते हैं, बीमार भी ना हो, तो आपको ये बातें ध्यान में रखनी होंगी। सबसे पहले तो आपको उनको समय समय पर डिवर्मिंग यानी पेट के कीड़े मारने की दवा आप अपनी जो गाय हो या भैंस उन्हें समय समय पर देनी होगी। यानी साल में आपको तीन बार या चार बार, हो सके चार बार न करवा सकते तो आप तीन बार आप उनकी डिवर्मिंग यानी पेट के कीड़े मारने की दवा ज़रूर दें। और पेट के कीड़े मारने की जब भी यदि आप उन पशुओं को यदि दवा देते हैं तो उनको साथ में लीवर टोन भी अपने पशुओं को ज़रूर दें। इससे क्या होता है कि आपके पशुओं में किसी भी तरह की जो लीवर से संबंधित, इंटरनल ऑर्गन से संबंधित कोई भी दिक्कत आपके पशुओं में देखने को नहीं मिलेगी। रही बात, आपका पशु स्वस्थ भी रहेगा, बीमार भी नहीं होगा और डाइजेशन से संबंधित किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ यदि आप इसे अच्छा दूध लेना चाह रहे हैं, अच्छी दूध देने वाली जो गाय भैंस यदि आप रख रहे हैं तो आप उन्हें मिनरल मिक्सर पाउडर है वह उन्हें कंटिन्यूटी देना होगा। यानी लगातार यदि आप जिन पशुओं को यदि मिनरल मिक्सर पाउडर देते रहेंगे तो वह पशु बीमार भी नहीं होगा। रही बात उसमें किसी भी तरह की रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से संबंधित कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। जिस तरह से आपका पशु बीमारी की तरफ या हीट में नहीं आ रहा है, फर्टिलिटी इनफर्टिलिटी के केस में नहीं जा रहा है तो उन्हें आप बचाव के लिए मिनरल मिक्सर पाउडर कंटिन्यूटी देते रहें। ऐसा नहीं है कि आप एक दिन दे दिया, दस दिन दे दिया, पाँच दिन दिया नहीं, क्योंकि ज़्यादा दूध देने वाली जो गाय भैंस हैं उनको मिनरल्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो deworming, liver tone, mineral mixture powder, अच्छी शाइनिंग और वेट के लिए आप उसे मल्टीविटामिन भी समय समय पर बीच बीच में आप देते रहें, जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में बायोटिन सो विटामिन ए डी के हो। इस तरह से यदि आप अपने पशुओं को देंगे। रही बात उन्हें आप संतुलित आहार व दाना मिश्रण साथ में देते रहें। जिन एरिया में सूखा चारा ज़्यादा होता है तो वहाँ पर आप जो मल्टीविटामिन्स मिनरल्स हैं वो ज़्यादा दें, और जिन एरियो में हरा चारा ज़्यादा होता है तो वो हरे चारे की मात्रा ज़्यादा रखें, क्योंकि हरे चारे में वैसे भी जो मिनरल्स, विटामिन्स और फाइबर होता है जो कि आपके पशुओं के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभप्रद होता है। तो इन बातों का ध्यान में रखना होगा। रही बात यदि आप जो एरिया होते हैं वहाँ पर अच्छी नस्ल की जो गाय भैंस नहीं रखना चाहते, तो जो मैं बता रहा हूँ जिस एरिया में यदि आप रह रहे हैं उसी एरिया की यदि आपकी नस्ल है तो उन्हें आप सुधार सकते हैं। समय समय पर आपको जो मैंने बातें बताई हैं इन बातों का ध्यान में रखेंगे तो आपकी जो जितने भी लीटर की दूध देने वाली जो गाय भैंस है, जैसे किसी एरिया में पाँच से दस लीटर दूध देती हैं तो जो अपनी नस्ल की एरिया की भैंस हैं, लेकिन वो बार बार बीमार होती हैं, उनको बार बार इन्फेक्शन होता है, तो बचाव के लिए रही बात जहाँ पर भी यदि आप रख रहे हैं वहाँ पर आप अच्छी साफ़ सफाई रखें, टिक माइट्स का आप ज़्यादा ध्यान रखें, जैसे जू, चिचड़, मक्खी, एक्सटर्नल पैरासाइट है उनका ध्यान रखें, उनकी भी आप समय समय पर उनकी दवा या उनका छिड़काव करते रहें ताकि आपके पशुओं में अन्य बीमारियां न फैलें। तो देखो जो ये वीडियो इस पर्पज़ से बनाया गया है ताकि आपके पशु में किस तरह की नस्ल रख सकते हैं या यदि आप नहीं रख सकते हैं तो उन्हें आप कैसे सावधानी रखें ताकि आप ज़्यादा दूध और बीमार होने से बचा सकें। एक शॉर्ट में वीडियो बनाई गई है। यदि इसको मैं पूरी डिटेल से बताऊं तो पूरा एक घंटा लग सकता है, लेकिन ये छोटी छोटी बातें हैं, इन बातों का आप ध्यान रखें। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वेटरनरी स्टूडेंट उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।